Dark matter का रहस्य कॉस्मोलॉजी और एस्ट्रोफिजिक्स में सबसे रोमांचक अनसुलझी समस्याओं में से एक है। खगोल वैज्ञानिकों का मानना है कि ऑब्जर्वेबल Universe का 1/4 हिस्सा dark matter से बना है। अनुमान तो ये भी बताते हैं कि शायद आकाशगंगाओं में मौजूद 85% मैटर dark matter के रूप में है। हमारे वर्तमान मॉडल्स के अनुसार dark matter प्रभामंडल कॉस्मोलॉजिकल संरचनाओं की मूल इकाइयां हैं। परिणाम स्वरूप वे आकाशगंगाओं के निर्माण और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उन्हें अपने पड़ोसियों के ग्रेविटेशनल प्रभाव से बचाते हैं। उनके बिना पहली बार में आकाशगंगाओं का बनना लगभग असंभव है। लेकिन खगोल वैज्ञानिकों ने 62 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर एक गैलेक्सी क्लस्टर में कुछ अजीब बात देखी है। Dark matter के हालिया अध्ययन पूरी तरह से नई फिजिक्स का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। तो इन दूर के क्लस्टर्स में आकाशगंगाओं के बारे में क्या खास है? ये आकाशगंगाएं हमारे वर्तमान कॉस्मोलॉजिकल मॉडल्स को कैसे चुनौती देती हैं? अंत में और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह खोज कॉस्मोलॉजी और एस्ट्रोफिजिक्स कोर्स को कैसे बदल सकती है। Dark matter known Universe में लगभग हर जगह मौजूद पदार्थ का एक काल्पनिक रूप है। नॉर्मल मैटर के विपरीत dark matter electromagnetic force के साथ इंटरेक्ट नहीं करता है, इसलिए यह लाइट को एब्जॉर्ब, रिफ्लेक्ट या एमिट नहीं करता है, जिससे इसका पता लगाना बेहद कठिन हो जाता है। यही कारण है कि इसे डार्क का नाम दिया गया है। फिर भी खगोल वैज्ञानिकों ने इसके अस्तित्व को मान लिया है, क्योंकि इसके बिना तारों की गति और आकाशगंगाओं की गतिशीलता का कोई अर्थ नहीं होगा। इसके अलावा तरह तरह की थ्योरीज के अनुसार अधिकांश डार्क मैटर को नॉन बैरियोनिक माना जाता है। इसका मतलब यह है कि यह फिजिक्स के Standard Model में सब एटॉमिक पार्टिकल से नहीं बना है। इसके बजाय ये unknown particles, weakly interacting massive particles या ग्रेविटेशनली इंटरैक्टिंग मैसिव पार्टिकल्स हो सकते हैं। दूसरे संभावित उम्मीदवारों में dim brown dwarfs, white dwarfs और न्यूट्रॉन तारे शामिल हैं। हालांकि सबसे सेंसिटिव डिटेक्टर भी dark matter के अस्तित्व को साबित करने के लिए पुख्ता सबूत खोजने में नाकाम रहे हैं, लेकिन आसपास के विजिबल मैटर पर इसका गुरुत्वाकर्षण प्रभाव साफ कहता है कि dark matter जैसी कोई रहस्यमय चीज मौजूद है। समस्या डार्क मैटर हेलो में है। एक डार्क मैटर हेलो में ग्रेविटी द्वारा एक साथ बंधे हुए डार्क मैटर के गुच्छे होते हैं। नतीजतन वे अपने आसपास की आकाशगंगाओं पर एक मजबूत खिंचाव डालते हैं। लेकिन अगर हम इन हेलो को नहीं देख पा रहे हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि वे आकाशगंगाओं के साथ इंटरेक्ट करते हैं? इसे समझने के लिए आइए एक सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं। जब कोई ऑब्जेक्ट किसी दूसरी बॉडी के विभिन्न भागों पर अलग अलग ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है तो ये बॉडी की नेचुरल शेप को डिस्टॉर्ट कर सकता है, जिससे ज्वार भाटा हो सकते हैं। यह चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण खिंचाव के कारण पृथ्वी पर आने वाले ज्वार भाटे के समान है। चंद्रमा पृथ्वी के उन किनारों को ज्यादा मजबूती से खींचता है जो उसका सामना करते हैं, माना जाता है कि ब्रह्मांड में खरबों ड्वार्फ आकाशगंगाएं हैं। ये ब्रह्मांड में सबसे छोटी और सबसे आम आकाशगंगा है। ड्वार्फ आकाशगंगाएं फीकी होती हैं और ये आमतौर पर विशाल गैलेक्सी क्लस्टर्स में चक्कर लगाती हुई पाई जाती हैं या किसी विशाल समूहों के नज़दीक पाई जाती हैं। इससे ये छोटी आकाशगंगाएं अपने विशाल पड़ोसियों द्वारा ग्रेविटेशनल संबंधी डिस्टॉर्शंस के प्रति सेंसिटिव बन जाती हैं, लेकिन यहाँ उनका डार्क मैटर बचाव के लिए आता है। ये बड़े क्लस्टर्स द्वारा उठाए गए ज्वार से आंशिक रूप से ड्वार्फ्स को शील्ड देते हैं, जिससे उनकी डिस्टॉर्शन सीमित हो जाती है। माना जाता है कि सभी आकाशगंगाएं काले पदार्थ के एक विशाल बुलबुले के सेंटर में रहती हैं और बौनी आकाशगंगाओं में बड़े स्पाइरल्स की तुलना में काले पदार्थ का ज्यादा अनुपात होने की उम्मीद है, क्योंकि उनके सितारों की गति को केवल उनके स्टेलर मास के योग से पूरी तरह से नहीं समझाया जा सकता। एक उदाहरण टुकाना 2 है, जो मिल्की वे के पास एक बौनी आकाशगंगा है जो पुराने सितारों से बनी है। यहाँ अभी मौजूदा समय में कोई स्टार फॉर्मेशन नहीं हो रहा है और इसमें बड़े पैमाने पर डार्क मैटर का प्रभामंडल है। लेकिन 62 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर मौजूद फॉर्नेक्स क्लस्टर के केस में चीजें बहुत अलग हैं। इसमें कई डिस्टॉर्ट ड्वार्फ गैलेक्सीज हैं। कॉस्मोलॉजी के Standard Model के अनुसार यदि डार्क मैटर इन ड्वार्फ्स को घेरे हुए है तो ऐसी डिस्टॉर्शंस मौजूद नहीं होनी चाहिए। अपने पेपर में रिसर्चर्स ने फॉर्नेक्स डीप सर्वे से प्राप्त डेटा को एनालाइज किया। यह फॉर्नेक्स क्लस्टर का सबसे हालिया सर्वे है और इसमें 564 आकाशगंगाओं के बारे में डेटा शामिल है। सबसे पहले रिसर्चर्स ने उन आकाशगंगाओं को हटा दिया जिनके बारे में उनका मानना था कि वे क्लस्टर का हिस्सा नहीं थीं, लेकिन a line of sight contamination को रिप्रेजेंट करती थीं। उन्होंने अनक्लियर टाइडल मॉर्फोलॉजी वाली आकाशगंगाओं को भी हटा दिया क्योंकि वे एनालिसिस के लिए सहायक नहीं थीं। अंत में फॉर्नेक्स सर्वे से रिसर्चर्स के पास 353 ड्वार्फ गैलेक्सीज बची। फॉर्नेक्स ड्वार्फ्स द्वारा दिखाई गई विषम विशेषताओं में गहन अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए रिसर्चर्स ने इन आकाशगंगाओं के ग्रेविटेशनल डिस्टॉर्शंस की सीमा को समझने की कोशिश की और साथ ही ये भी कि उनके कारण क्या हैं। प्रत्येक आकाशगंगा में डिस्टॉर्शन कई फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जिसमें उनकी इंटरनल प्रॉपर्टीज और क्लस्टर सेंटर की दूरी शामिल है, जहां ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा मजबूत होती है। इसलिए बड़े आकार वाली, जिनमें कुछ ही तारे होते हैं और जो क्लस्टर के कोर के करीब होती हैं, वे आसानी से डिस्टर्ब्ड हो जाती हैं। रिसर्चर्स ने क्लस्टर में जो देखा उसकी तुलना यूरोपियन साउदर्न ऑब्जर्वेटरी में VLT सर्वे टेलीस्कोप द्वारा की गई ऑब्जर्वेशंस के साथ की और उन्होंने जो पाया वह Standard Model के साथ कुछ समस्याओं की ओर इशारा करता है। सबसे पहले Standard Model के अनुसार इन ड्वार्फ गैलेक्सीज के डार्क मैटर के प्रभामंडल को आंशिक रूप से उन्हें क्लस्टर द्वारा उठाए गए ज्वार से बचाना चाहिए, लेकिन इसके बजाय ये पूरी तरह से डिस्टॉर्ट और अनशील्डेड हैं। यहाँ इस पेपर में इन आकाशगंगाओं को चार मुख्य कैटेगरीज में विभाजित किया गया था: undisturbed, mildly disturbed, very disturbed और अनक्लियर।
इसके अलावा रिसर्चर्स ने 3 सर्वे ड्वार्फ्स की तस्वीरें प्रदान की, जो विभिन्न कलर बैंड्स और फिल्टर में विभिन्न स्तरों की गड़बड़ी पेश करते हैं। यह एक अनडिस्टर्ब्ड आकाशगंगा की तस्वीर है। यहाँ कुछ भी गलत नहीं लग रहा है, लेकिन माइल्डली डिस्टर्ब्ड कैटेगरी की ये आकाशगंगा ज्वारीय डिस्टॉर्शंस के लक्षण दिखाती है। अंत में ये वेरी डिस्टर्ब्ड कैटेगरी की आकाशगंगाओं में से एक की तस्वीर है। यहाँ हम पड़ोसी आकाशगंगाओं के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण ज्वारीय डिस्टॉर्शंस के संकेत देख सकते हैं। मान लीजिए कि ऑब्जर्वेशंस को Standard Model द्वारा समझाया जाना है। उस स्थिति में फॉर्नेक्स ड्वार्फ गैलेक्सीज को पहले से ही क्लस्टर सेंटर से ग्रेविटी द्वारा डिस्ट्रॉय कर दिया जाना चाहिए। यहाँ तक कि जब वे अपनी खुद की ग्रेविटी से 64 गुना कमजोर ज्वार का अनुभव करते हैं, तब भी। ये पिछले अध्ययनों का खंडन करता है, जिसमें ये पाया गया था कि एक ड्वार्फ आकाशगंगा को डिस्टर्ब करने के लिए आवश्यक फोर्स उसकी सेल्फ ग्रेविटी के समान है। इसलिए यदि खगोल वैज्ञानिकों की खोज की पुष्टि हो जाती है तो ब्रह्मांड विज्ञान के Standard Model में कुछ गंभीर संशोधन की आवश्यकता है। लेकिन क्या हमारे पास फॉर्नेक्स ड्वार्फ आकाशगंगाओं के इस अजीब व्यवहार को सही ठहराने के लिए कोई दूसरा मॉडल है? इन अजीबोगरीब गैलेक्सी शेप्स के लिए कम से कम एक वैकल्पिक एक्सप्लेनेशन है, the modified Newtonian dynamics model, जिसे मॉन्ड भी कहा जाता है। यह मॉडल सजेस्ट करता है कि आकाशगंगाओं की देखी गई प्रॉपर्टीज को ध्यान में रखते हुए न्यूटन के लॉ ऑफ यूनिवर्सल ग्रेविटेशन के नियम को मॉडिफाइड किया जाना चाहिए और फिर इसे एब्सर्ड गैलेक्टिक अपीयरेंस को एक्सप्लेन करने के लिए लागू किया जा सकता है। मॉन्ड पहली बार 1983 में इजराइल के फिजिसिस्ट से मोर्देहाई मिलग्रोम द्वारा प्रपोज्ड किया गया था। इस हाइपोथेसिस का मूल उद्देश्य ये एक्सप्लेन करना था कि न्यूटोनियन मैकेनिक्स की तुलना में आकाशगंगाओं में तारों की वेलोसिटी अपेक्षा से ज्यादा क्यों है। तो ये डार्क मैटर हाइपोथेसिस का एक विकल्प है, ये समझाने में कि आकाशगंगाएं वर्तमान में फिजिक्स के नियमों का पालन क्यों नहीं करती हैं। वहीं मॉन्ड स्पाइरल आकाशगंगाओं की गतिशीलता को एक्सप्लेन करने में परिपूर्ण प्रतीत होता है। ये बहुत बढ़िया या लैम्डा सीडीएम मॉडल का एक आदर्श विकल्प नहीं है। उदाहरण के लिए मॉन्ड 2 से 3 के फैक्टर से गैलेक्सी क्लस्टर के मास को एक्सप्लेन करने में विफल रहता है। इसके अलावा ये 3.7 बिलियन प्रकाश वर्ष दूर स्थित बुलेट क्लस्टर की ऑब्जर्वेशंस को एक्सप्लेन नहीं करता है। ये देखना बेहद इंटरेस्टिंग होगा कि इन दोनों में से कौन सा मॉडल अंतिम विजेता के रूप में उभरता है। यदि रिसर्चर्स को डार्क मैटर हेलोस की कमी वाली ज्यादा आकाशगंगाएं मिलती रहती हैं, तो हमें ब्रह्मांड विज्ञान के अपने वर्तमान Standard Model पर पुनर्विचार करना पड़ सकता है। यह खगोल विज्ञान के लिए एक रोमांचक समय है, क्योंकि जेम्स वेब टेलीस्कोप ने कुछ आकाशगंगा उम्मीदवारों को पाया है जो हमारे गैलेक्सी एवोल्यूशन मॉडल के अनुसार मौजूद नहीं होनी चाहिए, और इनमें से एक स्क्रोडिंगर का गैलेक्सी कैंडिडेट है। अपनी पूरी क्षमता से काम कर रहे वेब के साथ खगोल वैज्ञानिकों को दर्जनों हाई रेडशिफ्ट कैंडिडेट्स को खोजने और उनकी रचना का विस्तार से अध्ययन करने की उम्मीद है।